हैं गाइस वेलकम विक टो मैं चैनल से पहले तो वीडियो को लाइक कर दें आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा देखिए आज हम आपको इस टाइप की जो इनर होती है हम लोग मार्केट से खरीड़ते हैं वो हम आपको बनाना बताएंगे जो की बहुत तरल है बहुत जल्दी बन जाती देखिए बहुत कमून लगती है तो आप लोग इसको ज़रू ट्राइए करें चले अवे स्टार्ट करते हैं इसको कैसे बनाना है तो सबसे पहले हमने 3.5 mm का क्रोशे हुक लिया है और हमने 35 चैन डाली है इसमें ठीक है 35 चैन डाली है अगर आपको तो थोड़ा छोटा नेक रखना है इसकी नेक का जो फोल्ड करने की वाली लैंट जैंस को कम करनी है तो अब तीस चैन भी डाल सकते हैं अब हमने एक चैन ले ली ग्रोशा तो दो टे इक सात निकालते हैं उसको के तरीके से पूरी रोकों में कंप्डियत करना है और देखिए हमने पूरी रो यहाँ पर कम्प्लीट कर लिए है हर चैन में हमने एक एक बार सिंगल क्रोशर बनाया है अब देखिए हम क्या करेंगे एक चैन लेकर इसको घुमाएंगे और यहाँ पर आपको दो तार दिखेंगे देखिए तो आगे वाले तार में हमें डालना है और एक single crochet बनाना है देखिए इस तरीके से आगे वाले तार में डालेंगे और single crochet बनाना है ठीक है, देखिए आगे वाले तार में डालेंगे और यहाँ पर इस तरीके से सींगल खुर्चा बनाएंगे फिर आगे वाले तार में डालकर बनाएंगे तो जितनी भी चैन है हर चैन में हमें ऐसी ही रिपीट करना है पुरी रोग कम्प्लीट करने के वाद आगे हम आपको बताएंगे आगे क्या करना है ठीक है? तो दो रो हमारी बन गई है अब देखें फिर से एक चेन बनाके इसको घुमाएंगे घुमाएने के बाद देखिए फिर से हम आगे वाले तार में डालेंगे और ये सिंगल क्रोशर बनाएंगे दोनों फंते एक साथ निकालेंगे देखिए इस तरीके से हमें बनाना है तो अभी हमने नेक से स्टाट किया है गले से स्टाट किया है तो देखिए इसको हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे जितनी भी चेन है हर चेन में हमें एक एक सिंगल क्रोशर बनाना है आगे वाले तार में डाल कर ठीक है तीन रो हमने complete कर ले हैं अभी हमारे पास चौथी रो आगी है इसमें देखिए हम क्या करेंगे एक चेन लेकर इसको घुमाएंगे और फर्स्ट वाली इसमें डालकर आगे बाले तार में डालेंगे एक single crochet बनाएंगे फिस के पास वाले में डालकर फिर से हम बनाएंगे आपको बताएंगे आगे क्या करना है तो आपको जितना भी बड़ा बनाना है उसके हिसाफ़ से आप गले पर रखके देख ले उसके recording आप बनाएं हमने यहाँ पर इतना बनाया है और हमने 16 साल के लड़के के लिए बना रहे है ठीक है लड़की या लड़के के लिए आप बना सकते हैं इसमें एज नहीं है इसमें हेल्थ देखनी पड़ेगे अगर आपको जितना भी बड़ा साइज बना रहे है वह आपको यह पट्टी बनाके और गले पर एक बाद चेक करनी है गले पर रखकर उसके बाद आप इसको जोईन सुई से भी इसको सिल सकते हैं वट हम इसको क्रो रोश्रा बनाया उसके बाद देखें अब हम क्या करेंगे इसमें देखिए पीछे वाले तार में डालेंगे और एक इस वाले तार में डालके इसको सिलिपिष्टिश इस तरीके से करेंगे दोनों में से एक एक तार में डालकर और सिलिपिष्टिश बनाइगे इसमें डालेंगे और हुआर निकालकर सिलिपिष्टिश बनाइगे इसी तरीके से हमें जॉइन करना है उसके बाद हम आगे आपको दिखाएंगे आगे क्या करना है तो आप अगर नहीं हो तो आप हाथ बाली सुई से भी लगा सकते हैं तो हमने पूरा जॉइन कर लिया अब हम क्या करेंगे देखिए इतना हमारा जॉइन हो गया है देखिए एक चेन लेकर इसमें डालकर एक सिंगल क्रोशेट बनाएंगे एक दो दो तीन हम यहां पर एक टी सिंगल क्रोशेट बनाएंगे देखिए इस तरीके से बनाना है दो फंदे एक साथ निकालते हैं उसको सिंगल क्रोशेट कहते हैं ठीक है एक टी सिक्स हमें बनानी है इस तरीके से इसके अंदर बनाना है इस तरीके से जब आप लोग बनाना है स्टार्ट करेंगे तो आपके समझ आ जाएगा यहां पर हम बनाएंगे एक इसमें बनाएंगे तो आप लोग काउंट कर लें 86 हम सिंगल क्रोशेट बनाएंगे ठीक है बनाने के बाद हम आपको दिखा रहे हैं देखिए हमने समझ में बना ली है अब हम यहां पर निशान लगाएंगे तो हम चार कॉनर बनाएंगे ठीक है तो देखिए यहां से हम काउंट करें तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा इसमें हम एक सेप्टी पिन लगा देंगे ठीक है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला और सत्रा सत्र में में एक लगाएंगे हम अब देखे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उननिस बीस एक्षिस बाईस तेईस चौबिस पच्चिस चब्विस चब्विस वाली चैन में एक लगाएंगे हम सेप्टी पिन यहाँपर अब फिर से देखे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा सत्री पहली चैन में फिर से हम एक लगाएंगे यहाँ पर अब हमारे पास जो परच गई है उसमें देखे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा ग्यारा इदर है और पंदरा हमने इदर ली दी तो पच्चिस हमारी हो गई है ठीक, अब हम आपको दिखाते हैं, देखे, यहाँ से लेके, देखे, यह हमारा फ्रेंट है, आपको हम दिखाएं, यहाँ पर हमारी बाजू है, यह दोनो, यह फ्रेंट है, यहाँ से लेके, य यहां तक बैक साइड है 26 सिंगल क्रोशेट है हमारे पर ठीक है यह हमारी बाजू है यहां पर यहां पर हमारे पार 17 है ठीक है अब देखिए देखिए फिर से हमारे पास ही फ्रेंट साइट आगे यहां पर हमने 26 ली है और यहां पर यहां पर बाजू है यहां पर सत्रा है ठी और बैक साइड पर हमने 26 छबिस लें ठीक है अब देखे हम क्या करेंगे यहाँ पर हम चैन बनाएंगे एक दो दो चैन बनाके देखे दो चैन बनाने के बाद इसके पास वाली चैन में डालेंगे और हम एक हाप डबल क्रोशर बनाएंगे तीनों फंदे एक साथ निकालते है उसको हाप डबल क्रोशर कहते हैं फिसके पास वाली चैन में डालके भी हम एक हाप डबल क्रोशर बनाएंगे ठीक है फिसके पास वाली चैन में डालकर औरॡ़ी चैन में पास अयां निकाल बनाएंगे ठीक हम जाद सम्द्वल सवक भी हम डालका यरे भी हम पास वालक broadly क्रों टाम एक है वल झाल झाल इसी तरीके थे हम हर चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशेट बनाते हुए यहां तक आएंगे ठीक है फिर आपको दिखाते हैं देखे हम यहां तक लेकर आगए इसको खोलेंगे अब इसके अंदर हम दो बार हाफ डबल क्रोशेट बनाएंगे एक चैन लेने के बाद बापत इसी जगे डालके फिर से हमने दो बार बना लिया ठीक है फिर से हम सेप्टी पिल लगा दे रहे हैं ताकि याद रहे हमें अब देखिए फिर से हम जितनी भी चैन है हर चैन में एक एक बार हाप डबल क्रोशेट बनाएंगे जितनी भी चैन है हर चैन में बनातो है यहां तक लेकर आएंगे यहां पर फिर से हमें सेम रिपीट करना है इसके अंदर पहले दो हाप डबल क्रोशेट बनाएंगे फिर एक चैन लेके बापस इसी जगे बनाएंगे देखिए एक और दो एक chain के अंदर हमने पहले दो बार बना लिया फिर एक chain लेके फिर से दो बनाएंगे इस के अंदर ठीक है तो corner पर हमें same repeat करना है दो half double crochet और एक chain और फिर दो ठीक है तो इसकी जगे आप double crochet भी बना सकते हैं या फिर half double crochet भी बना सकते हैं अब फिर से हमें यहां तक हर चैन में एक एक बार डबल क्रोशेट बना के लेकर आएंगे जितनी भी चैन है हर चैन में बना के लेकर आएंगे दिखी इसमें फिर से हमने सेम रिपिट कर लिया और फिर हमने सेप्टिपिन लगा दी अब जितनी हमें पास चैन बची है हर चैन में हम फिर से बनाएंगे तो इस वात का आपको ध्यान रखने है आगे के साइट और पीछे के साइट एक बरावर फंदे रखने है और बाजू पर दोनु बाजू पर सेम रखने है ठीक है चार हमें कॉर्णर बनाना है कॉर्णर पर क्या करना है दो डबल क्रोश्या या फिर हाप डबल क्रोश्या ठीक है एक चैन और फिर बापत होती जगे दो हाप डबल क्रोश्या या फिर डबल क्रोश्या इस तरीके थे में कॉर्णर पर बनाने है अब हमने दो चैन ले लिए अ इसको बनाते हुए यहां तक लेकर आएंगे यहां तक आने के बाद इसको खोलेंगे हम इसके अंदर दो बार बनाएंगे पहले एक और अब एक चेन लेके बापस इसी जगे डालके फिर से दो बार बनाएंगे एक और दो तो सेम हमें रिपीट करना है कॉर्णर पर भी चारो कॉर्णर पर सेम रिपीट करना है ठीक है फिर से देखिए तो हम हाप डबल क्रोशा बना रहे हैं आप डबल क्रोशा भी बना सकते हैं यहां तक लेकर आएंगे और यहां पर हमें बस कॉर्णर पर ही हमें थोड़ा सा चेंज करना है और बाकी सब में हमें एक एक बार ही बनाना है ठीक है, corner पर ही हमें दो बार बनाना है, फिर एक चिन लेके फिर से दो बार बनाना है, तो इस बात का ध्यान रखना है, देके दो बार बनाने के लाद एक चिन लेली बापस इसी जगे डालके फिर से हम दो बार बनाएंगे, एक और एक दो, तो इसी तरीके से इस पूरी रो क हम complete करेंगे पूरी रो complete करने के वाद दो रो हमने complete कर ली है अब देखिए हम ना double crochet बनाएंगे इसमें क्योंकि हमें half double crochet की रो जो आ रही है वो छोटी छोटी आ रही है इसलिए हम double crochet बनाएंगे तो हमने starting में 3 chain बना ली first वाली chain में डाल कर ऐख डबल ग्रोश्र बनाएं इसके पास वाले में एक double crochet बनाएं इसको ऐसे ही बनाता हुए corner तक लेकर जाएंगे और corner पर हमें क्या करना है फिर हम आपको बताएंगे देखिए इसको ऐसे ही बनाता हुए corner तक आगayı है इसमें देखिए हम एक double डबल क्रोशा बनाएंगे दो दो करके फंदे निकाले जाते हैं उसको डबल क्रोशा कहते हैं बापस इसी जगे डालके एक और बना लिया हमने अब एक चैन लेके बापस इसी जगे दो बार और बनाएंगे ठीक है जैसे हमने हाप डबल क्रोशा बनाएं था वैसे हमें डबल रो बना लेंगे उसके बाद मुढधे जोईन करेंगे जितने भी आपको मुढधे तक रखना है कि कुछ रो बनाने के बाद कौर्णर पर सेम रिपीट करना है फिर हम आपको दिखाएंगे देखिए हमने इतनी रो बना ली है टोटल हमने 7 रो बनाई है देखिए 1,2,3,4,5, छे और सात रो बनाने के बाद अब हम मुढधे जोईन करेंगे तो आप अपने कौर्णिंग बना ले जितने भी आपको मुढधे रखने है वाजू रखने है उसके बना ले उसके बाद कैसे हमें जोईन करना है वो हम आपको बताएंगे तो सबसे पहले तो हम कौर्णर तक डबल क्रोशर बना के लेकर आएंगे यहां से यहां तक डबल क्रोशर बना ली अब कौनर के अंदर डाल कर इसमें देखिए इसमें डालेंगे एक डबल क्रोशर बनाएंगे इस तरीके से रोसे वाले कॉनर को पकड़के इसके बीच में डालकर एक डबल क्रोशर बनाएंगे हम हमारे मुठे जॉइन हो गए हैं दिखिए ठीक है यहाँ पर जितनी भी चैन है हर चैन में हमें एक बार डबल क्रोशर बनाना है इस तरीके से और दूसे में पकड़गे इसे बनाते हैं यहाँ तक आने के पड़ इसके बीच में एक डबल के बना लिया अब दूसे को पकड़के इसके अंदर भी हम एक डबल क्रोशर बनाएंगे दोनों मुठे जोईन हो गए हैं देखिए पास वाली चैन में एक बना लिए हमने चैन दिखेंगे हर चैन में हम एक एक बार डबल क्रोशर बनाते हैं इस पूरी रोको कम्प्लीट करेंगे देखिए जितनी भी चैन है हर चैन में डालकर एक एक बार हम डबल क्रोशर बनाएंगे जितनी भी चैन दिखेंगे हर चैन में एक एक बार हम डबल क्रोशर बनाते हैं यहां तक आगे हैं इसमें जोईन करेंगे इसको इस तरीके से अब हम आपको देखाने, देखें अब क्या करना है, आप कुछ नहीं करना है, जितनी भी आपको इनर की length रखनी है, उतनी लंबाई इसकी बनाते जाएं, और जितनी भी इसकी length रखनी है, हर चैन में एक एक बार हम double crochet बनाते जाएंगे, इसको ऐसे ही repeat करना है, कोई भी फंद उतने ही फंदे रखने हमें ठिक है लेंट बनाने के बाद यहां से आप उनको जॉइन करें यहां से बीच में आपको दिखे रहे है। यहां से उनको जॉयन करने के बाद जितनी भी चैन है feedback में एक एक रखुर्ण ब्यावट इसको ऐसे ही repeat करते जाएं और जितनी आपको बाजू की लंबाई रखनी है इतनी बाजू बना ले और उसके बाद आपकी पूरी inner बन जाएगी तो बहुत सारल है बहुत अच्छी लगती है एक बाद इसको जरू ट्राय करें और वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करके बताएं ये वीडियो कैसा लगा तो अब मैं आपको मिलती है अपनी अगली वीडियो में जब तक आफिस को उन्जाए करें बाई हाँ अगर अभी तक आप लोग ने मुझे फेस्बुक पर फॉलो नहीं किया तो लिंक डिस्कप्शन बॉक्स में जाके जरू फॉलो करें बाई